तो पुण्यात्माओं, सत्संग में आने से ये ज्ञान होता है। तो गीता जी अध्याय नंबर अठारह के श्लोक नंबर बैसठ में कहा कि अर्जुन, तू सर्वभाव से उस परमेश्वर की शरण में जा, उसकी कृपा से ही तू परम शांति को और सनातन परम धाम को प्राप्त होगा। जब तक जन्म मृत्यु है, शांति नहीं हो सकती प्राणी को, और जब तक ये इस पांच तत्वों के पुतले में जकड़ा हुआ है तब तक ये निर्भय नहीं हो सकता। इक्कीस ब्रह्मांड में कोई भी प्राणी निर्भय नहीं है। कहते हैं ब्रह्मा का आसन डिगा जब सुनी काल की गाज। कहते हैं जब काल ने दहाड़ मारी उस समय यहाँ के प्रधान ब्रह्मा जी का भी आसन डगमगा गया, वो भी भयभीत हो गया। आपने कथा सुनी है कि भस्मागिरी नाम का एक तपस्वी था, भगवान शिव की तपस्या करता था, उनको इष्ट मानकर जब भगवान शिव प्रसन्न हुए उनसे पूछा, बोल क्या मांगता है साधक? भस्मागिरी ने कहा कि मुझे भस्म कड़ा दे दो। वचन बद्ध करके भगवान शिव से कड़ा मांगा, भगवान शिव ने वो भस्म कड़ा दे दिया। उसके पश्चात वो भस्मागिरी भगवान शिव को मारने के लिए उद्धत हो गया और कहा, शिवजी होले होशियार, अब तुझे मारूंगा, पार्वती को पत्नी बनाऊंगा। तब भगवान शिव भयभीत होकर के भाग लिए। आगे आगे भगवान शिव, पीछे पीछे भस्मागिरी यानी पुजारी, आगे भगवान। कहने का भाव ये है कि यहाँ कोई भी प्राणी निर्भय नहीं है। तो जब तक हम उस सनातन परम धाम में नहीं चले जाएंगे तब तक न तो हमारी ये चलो चलो मिटे और न ही हमारा भय मिटे। अभय पद भी वहीं प्राप्त होगा। दास गरीब अभय पद परसै और मिले राम अविनाशी। जिन महापुरुषों को परमात्मा प्राप्त हुए उनमें से कौन कौन हैं जो इस दास के नॉलेज में हैं? आदरणीय धर्मदास साहिब जी, आदरणीय मलुकदास साहिब जी, आदरणीय नानक साहिब जी, आदरणीय दादू साहेब जी, आदरणीय गरीबदास साहेब गांव छुड़ानी जिला झज्जर हरियाणा वाले, और आदरणीय घीसा दास साहेब जी। अपने आत्माओं गरीबदास जी का पूरी डिटेल इसलिए देनी पड़ती है कि गरीबदास नाम के कई नकली संत भी जो है वेल नोन हुए हैं, और इस कारण से गरीबदास साहेब जी ये गांव छुडानी जिला झज्जर हरियाणा वाले ये ओरिजिनल गरीबदास जी हैं जिनको परमात्मा मिले, सचखंड लेकर गए सतलोक में, फिर उनको वापस छोड़ा ऊपर का पूरा कुछ दिखा करके। उसके बाद उन्होंने आंखों देखा जो विवरण अपने एफिडेविट में अपने अनुभव की प्रत्यक्ष दृष्टा रूप में जो ज्ञान उनको हुआ वो वाणी लिखी उनमें प्राप्त होता है। उनमें से आपको सुनाते हैं। राम सुमर राम सुमर राम सुमर हंसा, राम सुमर राम सुमर राम सुमर हंसा, भक्ति जान ज्ञान ध्यान छाडो कुल बंसा। कोटि करम भरम जार पार तोहे उतारे, मुक्ति लोक पावे मोख नाम जो उचारे। सुरत चंद कोटि चंद जलकत पल माही, पद विमान है अमान आद अंत नाही। नराकार अधर धार वार पार नाही, व्यापक है महबूब खूब धूप है न छाई। शंख तूर दर जहूर झिल मिल झिल रंगा, सुने नाद संग साद चरण कोटि गंगा। अरस कुरस नूर दरस तेज पुंज देखा, कोटि बान साच मान रूप रोम रोम पेखा। अमृत रस अमी खीर खुर्दनी खुशहाली, प्याले मस्ताक पाख लालन शेर लाली। नाद बिंद घट आकार दे गिरे नाही, निर्मल निर्द्वंद ऐन देखते ही होवे चैन पलकन के माही। आद मूल रतन फूल सवेत पद सुबाना, गरीब दास जहाँ बास दरस में दीवाना।
आदरणीय गरीबदास साहब जी कहते हैं कि राम सुमर राम सुमर राम सुमर हंसा और भक्ति जान ज्ञान ध्यान ये छोड़ो कुल बंसा। राम सुमर राम सुमर, भगवान का भजन करो, भजन करो, परमात्मा को याद करो और भक्ति को जानो, यथार्थ ज्ञान को समझो और छाड़ो कुल बंसा। ये यहाँ के जो कुल हैं ये तो आपके एक दिन रहने ही नहीं है। इनको यदि आप जीते जी छोड़ दोगे तो यहाँ से आस्था हट जाएगी आपकी। मरने के उपरांत कोई इसका उपचार नहीं होता। जीते जी आपको इतना ज्ञान हो जाना चाहिए कि हम जिस परिवार में रह रहे हैं ये हमारा नहीं है, और ये भी नहीं कि हम इसको त्याग कर छोड़कर या इससे हेट नफरत करें, ये हमारी फिर हंस रूप में नहीं है, हमने हंस बनना है।